नमस्कार दोस्तों, कमेंट बॉक्स में बहुत सारे दोस्तों का सवाल आया है कि क्या हमारे चैनल यानी कि AdSense का अगर CTR 10% से अधिक बढ़ जाता है तो क्या हमारा AdSense डिसेबल हो जाएगा। इसी सवालों को आज के इस वीडियो में मेंशन करेंगे। इस वीडियो में हम आपको YouTube के जो Employee हैं यानी कि YouTube के लिए जो काम करते हैं उनसे Live Chatting करेंगे और आपके ये दो सवाल पूछेंगे जो कि अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। जैसा कि लिखा हुआ है कि क्या YouTube का CTR 10% से अधिक बढ़ जाने पर AdSense डिसेबल हो जाता है, और दूसरा सवाल होगा क्या YouTube का CTR और AdSense का CTR अलग-अलग होता है, अगर नहीं तो इनका जो डेटा है वो दोनों में अलग-अलग क्यों दिखाए जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लाइव इन्हीं सवालों को YouTube के जो Employee हैं, जो मेंबर हैं, जो वर्क करते हैं YouTube के लिए, उनसे चैटिंग करेंगे। तो चलिए चलते हैं YouTube में। तो ये हम आए अपने YouTube चैनल पर, उसके बाद हम इस चैट सेक्शन में आए। जैसे हमने क्लिक किया तो यहाँ पर लोडिंग ले रहा है, अभी चैट इन प्रोसेस लिखा हुआ आ रहा है। उसके बाद नीचे आपको एक यहाँ पर चैट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है you are number in one queue. तो यहाँ पर अब हम कनेक्ट हो गए हैं। चलिए हम वहाँ से हाय there आ गया उधर से। चलिए अपना क्वेश्चन हम यहाँ से जो लिखें उसका जो इंग्लिश ट्रांसलेट है हम उसे कॉपी कर लेते हैं। आपको बता दें कि YouTube से आप केवल इंडिया से हैं तो इंग्लिश में ही चैट कर सकते हैं, हिंदी लैंग्वेज वो नहीं समझ पाते हैं। तो हम यहाँ से इसका इंग्लिश को ट्रांसलेट करके रखें, उसे हम यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं और इसे सेंड करते हैं। जैसा कि हमने सेंड किया, hello sir I have a question, do is AdSense disable when YouTube CTR increase over ten percent. देखते हैं क्या जवाब आता है। तो आप देख सकते हैं उधर से टाइप किया जा रहा है। इस सवाल को लेकर के देखते हैं क्या जवाब आता है उधर से। अभी टाइप कर रहे हैं, इनका नाम है बॉन, BON, बॉन जी, जो कि YouTube के Employee हैं, जिनसे हमें हमारी अभी Live Chatting हो रही है। कुछ टाइप कर रहे हैं शायद उधर से, देखते हैं क्या जवाब आता है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमें जवाब मिल चुका है, जिसमें लिखा गया है कि hello thank you for the question, YouTube will not disable even if your CTR increase over ten percent. यानी कहने का मतलब यह है कि YouTube आपका जो AdSense है उसे कभी डिसेबल नहीं करता अगर आपका CTR 10% से अधिक बढ़ जाता है तो। तो आप देख सकते हैं YouTube की तरफ से एक और रिप्लाई आया जिसमें लिखा हुआ है कि impression click through rate of CTR show your what percentage of your impression turn into views the measure so often where sorry viewer watched your video after showing thumbnail. यानी कि कहने का मतलब है कि आपका जो थंबनेल है उसको देख करके आपके व्यूअर ने कितनी बार क्लिक किया और कितने टाइम तक आपके वीडियोस को देखा, इससे पर डिपेंड करता है आपका CTR। तो कुछ ये थी जो CTR से रिलेटेड जानकारियाँ थी। चलिए अब जो हमारा दूसरा सवाल है, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर हमारा दूसरा सवाल है कि क्या AdSense का CTR और YouTube का CTR अलग अलग होते हैं? अगर नहीं तो जो दोनों का डेटा है वो इक्वल क्यों नहीं दिखाया जाता, ये डेटा दोनों में बराबर क्यों नहीं होते? तो चलिए इनको कॉपी करते हैं और इसे पेस्ट करके इनका जवाब लेने की कोशिश करते हैं। तो चलिए हम यहाँ से अपना दूसरा क्वेश्चन पेस्ट करते हैं और इनका जवाब मांगने की कोशिश करते हैं। तो हमने क्वेश्चन को यहाँ से पेस्ट कर दिया, इसे सेंड कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन सेंड हो चुका है।
दोस्तों एक बात आपको यहाँ पर क्लियर कर दूँ कि जो YouTube का एनालिटिक्स है उसमें अगर आप अपना CTR चेक करेंगे तो आपको अलग ही डेटा देखने को मिलेगा, और वहीं अगर CTR आप अपने AdSense अकाउंट में चेक करेंगे तो अलग ही देखने को मिलेगा। तो इसी क्वेश्चन को हमने पूछने की कोशिश की है कि क्या YouTube वाला CTR और AdSense में जो दिखाया जाता है वो CTR एक ही होते हैं, अगर हाँ तो दोनों में डेटा अलग-अलग क्यों दिखाया जाता है। तो देखिए क्या जवाब आता है उनके तरफ से इस सवाल का।
टाइप कर रहे हैं कुछ उधर से शायद। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है there is a delay on real time data, usually it take forty eight hour to seventy two hours in the data. यानी कि इसमें बताया जा रहा है कि ये डिले होती है यूट्यूब में और आपके जो AdSense हैं उसमें एक में अड़तालीस घंटे और एक में बहत्तर घंटे, इसके कारण आपको इस तरह से दिखाए जाते हैं। तो आप देख सकते हैं हम यहाँ पर Live Chatting की यूट्यूब के जो एम्प्लॉय हैं उनसे ये दो सवालों को लेकर के। इसी तरह के अगर आपके पास भी कोई सवाल सुझाव है और आप भी डाउट में हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। आपके सवालों को हम डायरेक्ट यूट्यूब के जो एम्प्लॉय हैं उनसे चैट करके उसका जवाब मांगेंगे और आपके
इसी चैनल पर अपलोड करेंगे।
तो चलिए मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक इनको थैंक बोल देते हैं। आप लोगों को भी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब तक भी आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। एंड द चैट हम यहाँ लिख देते हैं, एंड द चैटिंग।